नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप चानक की नीतियों को पसंद करते हैं तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा आचा चानक का मानना था कि एक इस्तरी आपके घर को बना भी सकती है और उसे बिगारने की भी चमता रखती है एक गुडवान महला यदि पत्नी के रूप में जीवन में प्रवेश कर जाए तो उस व्यक्ति को फर्स से अर्ष तक पहुँचा सकती है संतोसवान इस्तरी जो इस्तरी संतोसवान होती है वो अपने पती का हर इस्तती में साथ देती है उसे आगे बढ़ने के लिए प्रेडित करती है और उसकी ताकत बन जाती है ऐसे में पुरुष तमाम चिंताओं से मुक्त होकर अपने काम को अच्छे से कर सकता है और खुद आपको कभी नीचे नहीं गिरने देगी ऐसे इस्तरी छोटी छोटी बातों को दिल से नहीं लगाती और पूरे खर को बांध कर रखती है सांत इस्तरी इस्तरी को लच्मी का सरूप माना जाता है लेकिन अगर वो क्रोधी सभाब की हो तो बहुत कुछ समाप कर देती है लेकिन जिसकी पत्नी सांत सभाब की होती है उसे क्रोध नहीं आता है ऐसे इस्तरी की पत्ती ही नहीं पूरे परवार की ताकत बन जाती है वो किसी को गलत रहा पर नहीं जाने देती और सोच समझ कर हर नेड़े लेने की चमता रखती है मीठे बोल बोलने वाली यदि पत्नी की वानी मधुर हो तो पूरे परवार के सुप महवात वरान बना रहता है ऐसी महला पती के लिए बहुत ही भागसाली साबित होती है दोस्तों ऐसी इचाणकी नीतियों को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लैक जरूर करिएगा धन्यवाद